एलेक्शन नहीं है यह तारीक है यहाँ पर तारीक को दर्च करना है यहाँ पर हमारे वजूद को साबित करना है हम जिन्दा है हमारे में गई रत है हमें इज़त है यहाँ पर जिन्दगी गुजारना है शान के साथ हमारी आगे आने वारी नसले गुलबर का शहर के अंदर सर उठां करेंगे हम कमज़ोर नहीं है हमारी तारीक कमज़ोर नहीं फैसे बातने के लिए आ रहे हैं घुराष्र बनाएगा तेरा पाफ कर आज नहीं है, तो हिंदुस्तान के संविधान कर आज है, बाबा साभ अम्वाट कर आज है। करनाटका के असम्बली इंतकावाद की पहली मीटिंग में जैस परतश्रीफ करनाटका दलिट सेना के सदर मेरे भाई हनमत जी यलसंगी सहाब मेरे बड़े भाई जाविद भागवान सहाब नाइस पर मौजूद रुप्रिदिन तोला रहमत अलाय की दर्गा के खलीपा नईम सहाब इस महले के हर्कियाती लीडर एक्स क्वार्परेटर आजम पटेल सहाब डाइस पर मौजूद अवजाल महमूद सहाब उस्मान सहाब कुछी जिनों पहले कांगरेस को छोड़ करके जनता दल में शमूलियत हासिल करने वाले नौजवान साथी इनायत सहाब इमाम सहाब और गुलबरगा शहर के एक सीनियर सियासी परस्नालिटी जनों ने गुलबरगा कॉर्पोरेशन में बहाईसियत मेयर, डेप्टी मेयर, कॉर्पोरेटर जनों ने गुलबरगा की सियासत के उतल उतल को देखा है इस महले में इस डाइस में मौजूद इकवाद शिनिफरोश सहाब शाहिन कांग सहाब अन्वर सहाब तौफिक पटेल सहाब नियर्द सहाब तमाम लोगों के नाम ले सकता हूँ मगर वक्त की खिल्लत बुजर्गों नौज़ूँआं साथियों परदा नशीन मेरी माँ और बहनों अस्सलाम वालेकुम रहुतुल्लाई और बरकातु अलेक्शन के दौर का नौमिनेशन के बाद गुलबरगार नौर्थ कॉंस्क्रिंसी में ये पहली मीटिंग है और अलहम्दुल्लाई अल्लाई सुभानाव तालाई ने इस मीटिंग से पहले अपनी रहमत को बरसाया बहुत सारे लोगों ने कहा कि मीटिंग को कैंसल किया जाए मीटिंग को कैंसल किया जाए मगर इस लम वबाद के हमारे पार्टी के जिम्मेदार नौजवान साथियों ने कहा कि नाजिर साथ अगर बारिश भी होती है तो आप आए हम प्रोग्राम करना चाहते हैं मैं उनके जजबे को उनकी इस महबद को सलाम करता हूँ और अपनी बात शुरू करने से पहले अल्लामा अकबाल का ओशेर जो सियासत को लेकर सियासत के माइने बताने के लिए उन्होंने कहा था सबक फिर पढ़ सबक फिर पढ़ सबक फिर पढ़ सदाकत का अदालत का सुजात का लिया जाएगा तुझे काम ख़ूमों की इमामत का अभी इस तर बात जाएगा यह शीर अल्लामा अकबाल सहाब ने सियासत किस तरह से की जाएगा लीडर किस तरह से होना चाहिए ख्यादत के माने क्या है सियासत के माने क्या है तमाम चीज़ों को इसी एक शेर में उनों नहीं परवा है मुझसे खबल हमारे साथियों ने अक्बाल सहाब ने, यरसंगी सहाब ने, मौलाना वकार अश्रफी सहाब ने आदम पडेल सहाब ने आप उसके बीच बहुत से ऐसी बाते रखी जो गुलिष्टा पांच सालों में हमारी दर्मियान हुए है हर मामले में हर इशू पर जो बरसर एक्तदार है उन खामोश रहे है एक तरफ जिनको जिम्मेदारी जी गई है वो खामोश है और दूसरी तरफ यरसंगी सहाब ने का कि आज जो सियासी मंजर हिंदुस्तान में है करनाटका में है गुलबरगा में है वो मंजर यह है यह फाशिस ताकते कमुनल ताकते मुसलमानों को कमजोर बताना चाहती है दलित भाईयों को कमजोर साबित करना चाहती है मुसलसल तार पर आप चाहे किसी अकबार को खोलिए किसी कीवी चैनल के चैनल को आप फरड़ करके देखिए मुसलसल तार पर मुसलमानों को टार्गेट करनी की साधिशे हो रही है मुसलमानों के खिलाब बात करना आजका एक निजाम बन चुका है एक फैकलंग बन चुका है हम खामोश हैं हिक्बत के नाम पे खामोश है हम को पूचा जाता है कि साबेद करो कि हम हिंदुस्तानी है मुसलमानों को पूचा जाता है यह नाजी के जरीए सी-ड़ले के जरीए हम मुसलमान जिन्हों ने हिंदुस्तान के इस आजाजी के लिए सबसक्त पहले पहले अगर किसी ने की अंग्रोजों के खिलाफ तो ये हम मुसल्मान हैं सिराजु दौला हो तो हज़रती कुल्तान रह्मतुला अलाय है हिंदुस्तान का इसा कोई कोना नहीं जहां पर मुसल्मानों ने अपने कूम से इस मुल्क को आजाज करने के लिए इस जर्थी को दंग नहीं दिया ऐसा कोई इलाखा नहीं जहां पर हमारे उल्मा एक्राम को शहादत नहीं जी हुए अग्रिज़ अज़ हमसे पूचा जाता है कि उसके बाद कि शहर में इतिजाज हुए हिंदुस्तान भर में इतिजाज हुए हमारे दलित भाई हम से खंद्याबा खंदा मिलाकर के लड़ाई में शामिल रहे हैं करना लगा में हुकूमत बीजे पी के आती है हिजाब का मामला हमारी बेहनों को जो स्कूल पढ़ते हैं कालेज पढ़ती है उन से पूछा जाता है उन पे उंगलिया उठाई जाती है कि हिजाब पहन कर स्कूल नहीं है एतिजाज होते हैं सबसे पहले हिजाब के ताईर में अगर किसी ने बयान जिया है तो आपका भाई नासर उसे नुस्ताद है देख लीजिए सुछा यहनार्शी के मामले में इसी डवले के मामले में जिस दिन राज्य सबह में बिल पास हो रहा था जिस दिन राज्य सबह में बिल पास हो रहा था उसी दिन उसी राज बाकर फंक्शन हाल में गुलबरगा शहर के तमाम सोशिल एक्टिविट्स को मजभी रहनुमाओं को जमाद के जिम्मेदारों को प्रोग्रेसिव ठिंकर्स की मीटिंग जो है बाकर फंक्शनाल में बुलाई गई और उस मीटिंग में ताई किया गया कि हम सबसे पहले इतिजाज करेंगे मुस्लिम चौप पर इतिजाज होगा उसके बाद गुलबरगा बंद किया जाएगा और अलहम्दुलिल्ला गुलबरगा शहर के उस अईतिजाज ने हिंदुस्तान में एक मिसाल कायम की वो मिसाल मेरे पहल से नहीं थी बलके गुलबरगा की गयूर अवाम के इतिहाद को साबिच करने के चारएगा मुझे गिरफ्तार किया गया आदा गंटे के अंदर पचास हजार से जायद लोग रोड़ पर उतर आएग अजान का मामला हमारे मस्जिदों तक आ गया है हमारी मरकजी मस्जिद तक पहुँच गया है जो सुपर मार्केट में है उस मस्जिद तक पहुँच गया जेवरगी का एक फिरकाफरस्ट पहुँच गया यह एलान करके कि मस्जिद से माइक निकाला जाएगा स्पीकर निकाला जाएगा हनुमान चलिशा लगाओंगा मैं मुबरत बाद पेश करता हूं हिंदुस्तान की इस तारीक को जो हिंदू-मुस्लिम इत्याद को दर्शाता है हमारे दलिद भाई सुबा सुबा हनुमान त्यरसंगी वहां पर उनकी टीम को लेकर मौजूद थे और बेखाफ होकर बगर किसी जिजखक के साथ यह ऐलान किया गया कॉर्माइका लाल है जिसमें जुर्ष है कि मस्जिद के सामने आकर के लौड स्पीकर को लिकालने की जुर्ष करेगा देखेंगे इसका ऐलान हम जो है मीडिया के सामने करने वाले एगी यह सिंग सुबा से लेकर शाम तक हम वहां पर मवजूद थे मुसल्सिल तोर पर इन पांच सालों में आपने कोविड देखा कोविड के अंदर रमदान का मुबारक महीना इफ्तार के लिए पर्मिशन दिया गया जब इफ्तार लेने हमारे रोजदार भाई निकलते हैं तो पोलिस कॉनिस्टेबल उनको पगड़ करके फाइन देखा कि वालेंटियर आरेसेस के वालेंटियर बीजे पी के वालेंटियर वो रोजदार को पकड़ करके फाइन दाल रहे थी तक्रीबल पांच हजार कितने पांच हजार रोज़दारों को जो है जो इफ्तार लेके जा रहे थे उनको गिरफ्तार करके उनको उनकी गाड़ी सब्सक्राइब मैं समझता हूं कि हिंदुस्तान में कहीं पर भी कोविड के दौरान लॉकडान के दौरान कहीं पर भी आइतजाद नहीं हुआ गुल्बर का शहर के अंधर बस्टैंड के सामने में पहुने से पहले संत्राशाड़ी में यहां पर अगर कोई संत्राश्वाडी का जिमेदार है तो वोचदीए संत्राइश्वाड़ी पर जाकर के वहाँ पर सरकल इंस्पेक्टरेस के साथ बहाइश किया हूँ मैंने करा कि जब इजादत आते हैं तब रोज़दार घर को इफतार लेने आते हैं तो क्या वज़ाई कि आप दूर अफतार करते हैं वहां से बस्टेंड के सामने जा करके इतजाज करने का काम वहां पर धरना बेटने का काम हिंदुस्तान के अंदर कहीं पर भी कुविड के अंदर इतजाज नहीं हुआ आपके इस भाई ने सियासत इक्तिदार को हासिल करने का जरीया नहीं है बहुत से लोग सियासत को इतना आसान बना दिये हैं सियासत को मज़ाग बना दिये हैं बई क्या फाइदा हो सकता है क्या नुक्सान हो सकता है ये जाती फाइदे के लिए सियासत करना छोड़ दीजिए आज पूरे जिले की नजर नहीं है थराबाद करना तक है कि नजर गुलबरगा शेहर के तरफ है क्या वज़ा है उसकी उसकी वज़ा सिर्फ इतनी है कि गुलबरगा की गयूर आवाब कभी मजबूरी में ओट करने की खामिल नहीं है खायल नहीं है यहां के गयूर ओटर्स एक आवास को हिकरना नगा के अंदर देने का काम करते आएं और मुझे पूरी हुमिद है इंशालला उताला कि इस एलेक्शन के अंदर फिर से इत्याहाद को खायम किया जाएगा इत्याहाद हमारे नस्पनस में है आज लोग निकले हैं सीट बचाना है मुझे बड़ी तकलीफ होती है बड़ी तकलीफ होती है साथ सीट बचाना है एक होकर के ओटिंग करना है बेशक एक होकर के ओटिंग करना है जीडियस का ओट बैंक 15,000 कांगरेस का ओड़ बैंक 7,000 बीजे पीली 45,000 फिल्स बुक पे दिकाले तो वुच्च गुत्यदारों के सामने जाओ गुत्यदार वही बात कर रहे हैं थोड़े लोगों को कांगरेस वरकर्स को देजी हैं समझाओ लोगों को मैं आप से पूछना चाहता हूँ यहां पर इकबाल साब शिर्णी फरोष साहब मौजूर हैं नेयर साब मौजूर हैं जावित साब आतियों साब मौजूद हैं 1978 में गुर्परगा शहर के क्या मामला आते मुझे मालूम नहीं मैंने सुना हैं कि मार्केट मज्जीज में कुछ गिलाज़त थे की गई किसी के गुंडागर्दी बहुत ज्यादा थी तो खमर साब वहां पर पर जाकर के लड़ने का काम किये और अरहम दुलिल्ला गुलबर का शहर के पूरे मुसलमान उनका साथ आज इसलाम अबाद के इस प्लाटफॉर्म से पहले मिंटिंग से मैं उन कांगरेसी भाईयों किसे पूछना चाहता हूं पूछना चाहता हूं कि अगर उस दौर के मुसलमान अगर यही साथ किताब करते यही सवाल करते कि कांगरेस से तो पांच बार चाहर बार मुहमद इली साथ जीत के आए हैं यम्मेले हैं स्रीर डेवलेंशी मेंबर हैं बताएए ओर्ड बैंक का हैं किस तरह से जीता जाएगा कितना ओट बैंक था मुस्लिम लिग को से पहले हैं इखवाल साथ जीरो जीरो ओट बैंक से घुलबरगा शाहर के अंदर यम्मेलि जीतने का कामुष दौर के मुसलमानों ने किया हैं यह हमारी तारीख है यह हमारी पाइचान है और जो यम्मेले थे वो खामोस थे उन मामलात में उनके ओड़ कितने थे दो हजार दो हजार ओड़ सिटिंग यम्मेले अज़ हम से पूचा जाता है कि पंदरा हजार है साथ हजार है कैसे होता क्या होता भाई यह हिसाब किताब मैथेमेटिक्स का काम नहीं है सियासत हिसाब किताब करना है तो तिजारत करो फाइदा और नुक्सान करो यह सियासत सदाकत का है अदालत का है सुझात का है तुझ मेंने सदाकत है तुझ मेंना अदालत है सियासत करने निकले हो यह लोग जो हिसाब किताब बताने के लिए हैं उनको बताईए तारीक क्या है उनको बताईए जो आज गुलबरगा शेहर के यम्मेले साहिब है मौतरमा है उनको शोहर गुलबरगा शेहर के अंदर जो एलेक्शन जीते हैं चोटी मोटी पार्टी से ही जीते हैं बड़ी पार्टी से जीत नहीं हुई है जो चोटी मोटी पार्टी बोलने वाले वही चोटी मोटी पार्टी से वह जीत के आएं अगर उस दोर में यही हिसाब चिताब करने वाले रहते तो मर्हूम खमुल इसलाम साब यम्मेले कभी नहीं बन सकते थे आज उनके अहलिया खमुल के में यह जमूरियत है यह डेमोक्रासी है इसमें बड़े प्यारे खेल होते है कामरेस के सबसे बड़े लीडर जो हिंदुस्तान के हमारे इलाखे के हैं मलिकार्चुन फर्गे सहाब आप से पूछ रहा हूँ कितने होटों से उनकी जीत हुई थी इस बार तो शिकस भी उससे पहले कितने होटों से जीत हुई थी असी हजार से जीत असी हजार से गुलबरगा के पार्लिमेंट कॉंस्ट्रेंसी में जीतने वाले मलिकार्चुन फर्गे सहाब जो गुलबरगा शहर के अंदर आर्टिकल 371 जेल आए एस्याइए हॉस्पेटल बनाए बहुत से डेवलेटमेंट काम हुए उनकी शिकस्त कितने ओटों से हुई एक लाक ओटों से जायर ओट से हुई और वो भी किस के सामने है कौन तान के सामने है आज कोन है हैं मेंबर अफ पार्लिमेंट है कोन है उमेश जादव कोल से कांस्टनसी के है उनों चिंचोडी के अमेल ले वो चिंचोडी जो गुलबर गाप पार्लिमेंट कांस्टनसी में भी नहीं आता वो बीदर पार्लिमेंट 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 अलेक्शन से तीन महने पहले चार महने पहले इस् से बड़े लीडर उनको दो लाख ओटों का फरक लाने की धुम्मत करते हैं तो बो यह आप आप से पुछता हूँ मुसल्सिल पांच साल आपने उनकी खामोशी देखा है मुसल्सिल पांच साल आपके भाई की जद्द जहद आपने देखी है मेरे लगाई ने की है क्या आप एक लाख ओटों का फरक नहीं कर सकते अगर यही मामला होता हम मुसल्मान है हमें फकर है हमारी तारीफ पर फकर है इस बात पर कि हमने दोस्तिया आई दुनिया पे हुकूमत की है हमें फकर है इस बात पर कि हम अद्रों इंसाफ करने वाले हैं हम आईसे ऐसे मुमालिक पर भी हमने हुकूमत की जहां पर हमको जबान नहीं मालूम हुआ हमारे खुलफाएक राश्री हदरत अबुबकर शिद्धीक रजियल्लाव ताला हरूर के दौर में दो थ्याई दुनिया पर हमारी हुकूमत करव हैं उस दौर में ऐसे हिसाफ करने वाले नहीं थे पर लेकर पर कैसा होता हमारी अबादियत की सूपर पावर के आबादियत की अबारे घोड़े इत्ते उनके उगड़े जंग में फते जीत हासिल होना यह हिसाफ किताब पेपर पर नहीं होता इसके लिए जो चाहिए को मदबूत इरादा चाहिए उसके लिए जो चाहिए वो होस्वा जाएए इसके लिए जो चाहिए वो सदाक्त चाहिए इसके लिए जो चाहिए वो इनसाफ चाहिए आपके बीच पांच साल मसलसल तोर पर दो बार शिकस्त होने के बावजूद आपके बीच में रहा हूँ आपके लिए लड़ रहा हूँ मेरे वालिद मरहूम सादत हुसेर उस्ताद सहाब जो गुलबरगा के अंदर नहीं बलके हैजराबाद करनाटगा के सबसे बड़े वकील है उनके जूनियर है या संगी साथ मुझे सियासत में चम्चा की निए करने के लिए नहीं छोड़े हैं मुझे समचा के लिए नहीं सिखाया है मुझे इक्तदार के लिए कॉम्प्रमेस करना नहीं सिखाया है अगर मैं चाहता तो आज शायद इक्तदार में आ सकता था कॉम्प्रमेस कर सकता था हाथ जोड़के खड़े होने पर शायद मुझे भी इनाम मिल सकता था हसाब मुसरत की जिसके गफ्जे में मेरी जान जब तक जिन्दा हो गुलामिक की जन्जीर अपने गले में नहीं पेड़ूंगा अगर यह हर कट मुझे होगी तो मेरी मर्भूम वालिद के रुख को तकलिफ होगी यह काम मैंने कर सकता मेरे फित्रत में जुकुना कमजूर पड़ना यह मेरे मिजजत में नहीं लड़ाइ लड़रा हूँ बहुत हिम्ट चुटा के लड़रा हूँ जो हिसाब किताब तुम्हरे पास है उसी जिए च्शली चिए मैं गानता हूँ मुझे बालूम है यह लड़ाई आसान नहीं है मगर जो हालात जड़संगी साहब ने बताये हैं ऐसी हालात में मैं सियासी समझ रखते हुए तजुरुबा रखते हुए अगर मैं कॉम्प्रमाइस करता हूँ तो मुझे कोई हक नी इस सियासत में रहने का मैं आखिरत में क्या जवाब दूए मिल्लत के उपर एंटी कन्वर्शन खानून बनता है असमली में बहस नहीं होती आप यहां पर बुज़र्ग बेढ़े हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या आपके दिलों को तकलीफ नहीं हुई हुई की नहीं हुई हमारी बेहनों के हिजाब के मामले पे जब बहस होती है असमली में आपको तकलीफ हुई के नहीं हुई अलंक के मामला 165 लोगों को गिरफतार किया गया है दस हमारी बہनों को गिरफतार माओ को गिरफतार सुबाट चार बजे दर्वा से तोड़कर के हमारी माओ और बहनों को घचिट कर पली स्टेशन लेगे घैस जेल को लेगे जा रहा है यहाँ पर जितने लोग है इमान वाले मैं हमसे पूछता हूँ क्या आपके दिलों को तकलीफ हुई के नहीं हुई क्या आपके दिलों को हरारत हुई के नहीं हुई हुई क्या नहीं हुई जब कोई ऐलान करता है कि हम मस्जिदों को परचा करके लौड स्पीकर निकालेंगे हनुमान चली साल लगाएंगे क्या आपको घुसा आया के नहीं आया बताईए मुझे मेरी माँ और भेरों ते पूछना चाहता हूँ आप से हमारी इस्थ है आप से हमारी पहचान है हवातिन सियासत में होना चाहिए नहीं होना चाहिए बहस में नहीं करता मुझे जरूरत नहीं है इसलाम ने हमको सिखाया है कि आवरत के ख़दमों में जन्नत होती मेरी मा के ख़दमों में मेरी जन्नत मेरी बेंग मुझे फकर है कि ताली में आपता है हमारे भीबी के साथ किस तरह से रहना आए उसने स्वलुक के साथ आज लिस्यासत में हो इतनी मुष्ञिधा, भी वीबी को देख के मुष्कुराने से सथका, यह हमारी पहेचान यह हमारी इस्थ रिजध है, यह हमारी माउं के ताक्स, और खसल, जब भी इसलाम को खत्रह आया है हमारी माँ और बहनों ने खड़े होकर कि इसलाम की अफ़्ादद करने का काम किया है कثीर तदात में हमारी माँ और बहने याँ पर मौजूद है जंग अहुज में नभी एकरीम स्लल lag ज् Crisp वहाँ पर मुझूद थे उनके दन्दाने मुबारक शहीद हुए किसी सहावी ने उनके पूछा कि आप अप अपको जंग अहुद के बारे में क्या याद आता है तो आका ने फर्माया कि जब भी मुझे इस अहुद के बारे में याद आता है तो अम हमारा की मुझे याद आता है वो अम हमारा जो इसलाम की हमारी मा जब काफिरों ने नभी करीम नजान लेने के लिए अखिया तो आप चौतार करें बताते हैं जहहां पर भी मेरी नजर जाती उम्में हमारा तलवाज लेकर के दुष्मनों के सामने मुकाबला करने वारी वो हमारी माएं और बेहने हैं वक्ताने पर आपकी हिभाज़त करने की जिम्मेदारी हमारी है और शर्यात के खिलाफ जो आवाजें उठ रही हैं ट्रिपल तलाग को लेकर के हिजाब को ले करके हमारी बेहनों को तर्गेट किया जा रहा है कि हिजाब ना प्याय ना जाए डिस्टरब करने के लिए आज फखर है हमें कि वो स्कूल की नोजवान बच्ची आपको याद होगा मंडिया के अंदर मुश्कान नामी वो बच्ची जो RSS के बेड़ी है उस पे हमला करते हैं तो एक छोटी सी बच्ची हमारी बेहन नारे तकबीर को बुलंद करते हुए उनका मकामला करती है यह हमारी बेहने हैं यह हमारी माएं है माहर बेहनों से मुझे कोई शिकायत नहीं शिकायत जो बरसरे एक्तदार हैं उनकी खाबोशी से है शिकायच इस बाट के है कि हालाग जो मुसलसल तार पर हम पर हमले हो रहे हैं मुसलसल तार पर हमको कमदोर साबित करने की कोशिश की जा रही है हमको रोजगार की फिकर नहीं है हमको पैसे की फिकर नहीं है election में कितना पैसा कौन देगा कितने तिंचलनेवाले हैं पैसा 8 दिन, 10 दिन, 15 दिन कितने पैसे होना आमा आप दुमार को 10,000 रुपए आपको दिया जाएगा ये गोड के लिए आपके बेटी का हिजाब दिकाल के बार खिराना आप हिजाब ने पेना मंजूर है आपको मंजूर है मां बोले आवाज नहीं आ रही पूरे कुलबर लेकी खवा तीन कुछाना आवाज एक लाग रुपए देता हूं एक लाग रुपए अगर कोई देता है आपके महले के मस्जित पर हणुमान चाली सा लौड स्पीकर पर च मंजूर है मंजूर नहीं है आज की हाला अलेक्शन नहीं है यह तारीक है यहाँ पर तारीक को दर्च करना है यहाँ पर हमारे वजूद को साबिद करना है हम जिन्दा है हमारे में गयरत है हमें इस तो यहाँ पर जिन्देगी गुजारना है शान के साथ हमारी आगे आने व कमदोरी इसको साबिद करने का इलेक्शन है इन पांच सालों में मैं आप से पुछता हूं मेरे भाईयों से बुद्रमों से नौजमान साथियों से पुछता हूं हर मामले में आपने तरपा है हर मामले में आपको कमदोरी महसूस हुई है आपको महसूस हुआ है अलंद के मामल पाज गुत्तेदारों के लिए काम कर रहे हैं पाज गुत्तेदारों के लिए काम कर रहे हैं मार्केट के अंदर केला बंडी वालों बंडी का अला जाता है दो दो महिने तक बेरुज़गार सूपर मार्केट में कॉर्पोरेशन कॉंप्लेक्स में 20 महीने से हमारे मुस्लिम ताजीर लाइट लगकर अंधेरे में कारुबार कर रहे है हिंदुस्तान के आजाजी से पहले का मामला और अब एलेक्शन में मुझे समझ में नहीं आरा किस हिम्मत के साथ किस जुर्णत के साथ किस यकीन के साथ आपके बीच ओठ मगने आ रहे हैं वो लोग और दीजिए बेड़न बहुत अच्छी है सीट बचेगी और तफसीन मत कीजिए मैं आपसे पुस्ता हूँ पांच साल हमने कमजोरी महसूस किया है मिल्ड दर्गे दुश्मरों के सामने लाचार महसूस किया है किया है कि नहीं किया है हमको इसी तरह से जिन्दी कुछारना है इसी तरह से तरपना है यह एलेक्शन में निकलने वाले बारिश के मेंड़क मैंने आवावी बेजारी के प्रोग्राम में जो चार चार गंटे मैं निकला हूँ उसी दवरान मैंने कहा कि एलेक्षन जब आएगा तो मार्केट से चंद लोग निकलेंगे सीट बचाना है मेरं गोर्ट में जाले तो बीजे पी जीती शाहिद आपको याद होगा याद है ये लोग जो बारिश के मेंड़क हैं ये गरीब के खिलास होने वाले जुम के खिलास कभी खड़े नहीं होते मुसल्मानों के हिजाद के मामले में कभी पूर नहीं खोलते मैं बस मस्जिद के सिमिदार भी बाहर निकलें सुनाएं मैं मैं बस मस्जिद पर हनवान चालीसा लगाएंगे लोड्स फिंगर निकाले जाएगा जब ये लोग मस्जिद के बाहर खड़े नहीं होते हैं जब हमारे हनुमान के अरसंगी वहाँ पर जाते हैं हम जाते हैं बतार बताईए ये लोग आपको इलक्षन में आ रहे हैं पूचिए उनसे पूचिए कि सियासत किसकी वज़ेसे करना चाहते हैं तुम्हारे पास माखुल पैसा है, माखुल नोट है तुम किसके पास भी अपने काम लेकर जा सकते हैं, काम करवा सकते हैं ये गरीब मुसल्मान जो रोड़ पे कारोबार कर रहा है उसके लिए लड़ने वाला कौन है? मैं आप से वक्त कितना बचा है अबी? मैं आप से सिर्फ इतना ही पूचने चाता हूँ इतना ही खहना चाता हूँ ये ऐलेक्शन गुलुबरगाश शहर के तारीक का ऐसा ऐलेक्शन है गुलुबरगाश शहर का एक एक ओड़ की किमत 40 यम्मेले के ओड़ की किमत से जायद है अल्ला के वास्ते, अल्ला को हाजिर नाजिर रखर, आप लोग अपने ओड का इस्तिमाल कीजिए बहुत लंबी लड़ाई हमने लड़ी है, बहुत लंबी लड़ाई लड़ा हूँ इन पांच साल की जो कमजोरी मिल्लत के सामने थी, मैं समस्ताओं के हिंदुस्तान के आजादी के बाद से लेकर अब तक, इतना कमजोर मुसल्मान कभी महसूस नहीं किया है, कभी महसूस नहीं, दुश्मन ताकत वर, दुश्मन सबसे बड़े पैसे वाले को भेज रहा है, बीजेपी के ऑफिस को भी जा रहे हैं, चंदू पाटिल से भी मिल रहे हैं, ये चंदू पाटिल, वो शक्स है जो महबस की बाहर, डैंस करता है, डैंस, और गाना क्या, खून से रंदेंगे, किस के खून से रंदेगा, मुसल्मानों के खून से रंदेगे वाले राजे पर तू नाकता है मज़ितों के बाहर, और मुश्लिम महलों में आकरके, अपने आपको सेकुलर साबित, हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना कायम हुआ, हिंदू राष्ट्र बनाएगा, तेरा बाट को राज नहीं है, तेर समातन धर्म को स्तापन करना, चोटा मोधी बनेगा, चोटा मोधी, अरे चोटे, चोटा भीम देखा है तू डोरेमान, मुस्लिम चोट पर चार लोग लेकी निकल रहे हैं, मैं डवल्लप्मेंट करतू, तेरी डवल्लप्मेंट की IP किताई से, पहले माफी माँंग, माफी माँंग, मुसलमानों से, जिनके मस्धिक के बाहर तू ऐसे कहने लगा करके ना चाहा है, मापी माँ मुसल्मानों उस्ते गुलबरगा नार्थ कॉंस्ट्रिएंसी पाकिस्तान मनती थी क्या बयान है तेरा क्या बात है तेरी हिंदुस्तान का मुसल्मान तो किसी गैर से सर्टिफिकेट की जरुरत नहीं है हिंदुस्तान मुसल्मानों का था मुसल्मानों का है ख्यामत तक मुसल्मानों का रहेगा और हिंदुस्तान में रहने वाला हर मुसल्मान चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो हिंदुस्तान की अजमत बचाने के लिए शान बचाने के लिए कल भी कुर्बान हुआ था आज भी खुर्बान होने के लिए तैयार है आगे भी खुर्बान होने के लिए तैयार रहेगा एक तरफ जहर उगलता है एक तरफ जहीनी लिए तक्रीर करता है आज हिंदुस्तान के अंदर हिंदू-मुस्लिम इत्हाद के लिए हम पहल करते हैं आज मुझे तकलीफ होती है तो हणुमंत यरसंगी हमारे लिए आके खड़ा होता है हमारे लिंगायत भाई हमारे लिए खड़े होते हैं हम वो बराबर हैं वो हमारे से बड़े भी नहीं हम उनसे बड़े भी नहीं ये बाबा साब अम्बेर्टन ये हमारे इसलाम की तारीक इसको ले करके आगे चलना है गंगा जम्री तहजीब को बरकरार रखना है खाज़ा बंदनावाद गेश दुराज रहमत अले किये सर्जमीन और या कराम किये सर्जमीन चशनलाव स्वेशन किये सर्जमीन कभी जात पाद के नाम पर तकसीम नहीं हो सकती इस मिठी पर हमेशा से से किलर्जम का बोल वाला राय इंशालव ऑटना हम इसको छोटे भीम के हाथ में देने के लिए तयार नहीं है दोरे मांच के लिए तयार नहीं है इतिहात को खायम किया जाएगा फिर से तारीक लिकी जाएगी इंशाला तरह आवारी माय और भेने जाएगा आपको इस एलेक्शन की एहमियत का आईसास हो छुका है आपको खुलबरगा के अंदर हिंदु-मुस्लिम इतिहात को खायम करने के लिए मुसल्मानों को सर्फ उठा करके जीने के लिए आपको मजबूती से काम करना है पैसे बा पास पैसे की सरूर्णत भी नहीं है नासे पैसे नहीं कमाया है मगर दो लोगों के दिलों में इज़त को मौपत कमाया है इज़त कमाया है यह पैसे काम आने वाले हैं आपको पैसे वाले काम आने वाले हैं मिलत को कभी कभी काम आने वाले नहीं है पहला प्रोग्राम बारि दिल की अमीग गेरेंगों से शुक्रियादा करता हो और आपसे पूछना चाहता हूं कि आपके भाई का निशान आपके बेटे का निशान क्या है जोड़ सब्सक्राइब क्या है निशान भाई वाली औरत महिनत करने वाली औरत खामोश बिड़ने वाली औरत ने महिनत करने वाले औरत कमीशन होनी औरत महिनत करने लिए और औरत मर्द नहीं हुरत हमारी पार्टे कर निशान étantता वाली हुषाओ हिजाब के लिए सबसे पहले बात करने वाले को कुमार स्वामी अजान के बारे में बात करने वाले को कुमार स्वामी चार परसंट रिजर्वेशन देने वाले को मुसलमानों को गुमार स्वाम, देवे गोड़ा, जेडियस, ये पार्टी हमारी है, इंशालला उतला दस तारीक को आपको फाइसला लेना है गैरेंटी कार्ड का तो ना तक खतम हो गया गैरेंटी कार्ड दे रहते हैं वो जुट समझ में आने हैं सब लोगों को हमारी गैरेंटी जो भुज़ुर्ग रहेंगे औरत मर्द 65 साल के 5000 महिना दिया जाएगा पांच सिलंडर दिये जाएंगे साफ पीने का पानी आपको दिया जाएगा पांच हजाएगा लोगों को रोजगार देने का काम आपका बाहिक करेगा जिताके लाइए इस शान के साथ जिंदगी करेंगे हिंदु मुस्लिम इत्याद को खायब करेंगे मैं उम्मीद करता आप तमाम लोग इस एलेक्शन को एलेक्शन की तरह मतलिए यह एक मुमेंट है यह तारीक है इस तारीक को हमको दर्च करना है ताके हमारी आगे आने वाले नसले इस शाथ के साथ शान के साथ गुलबर का मिज़नी करेंगे शुक्रिया अस्लावाँ